डॉक्टर, क्या आप मुझे अधिग्रहित रोगों के कारणों के बारे में बता सकते हैं जो संक्रमण से अलग हों?
हाँ, मैं तुम्हें असंक्रामक रोगों के बारे में बताने वाला था। ये रोग व्यक्ति में जन्म के बाद विकसित होते हैं और ये पैथोजेंस के कारण नहीं होते। कोई संक्रामक एजेंट न होने के कारण ऐसे रोगों को असंक्रामक रोग कहते हैं। छोटे अधिग्रहित रोग जो पैथोजेंस से नहीं बल्कि किसी और कारण होते हैं, वो भी असंक्रामक होते हैं, जबकि पैथोजेंस मौजूद नहीं हैं। इसलिए रोगी के संपर्क में आने वाले व्यक्तियों में वे नहीं फैलते हैं। इसलिए ऐसे रोगों को असंपर्कशील रोग कहते हैं। ये रोग लोगों में हवा, पानी, मिट्टी या अन्न के प्रदूषण के कारण नहीं फैलते। इसका मतलब ये रोग बाधित या रोगी व्यक्ति तक ही सीमित रहते हैं।
ये तो ऐसी ही जैसे मेरे हाथ और पैर में चोट लगी है और मेरे हाथ का फ्रैक्चर। मेरे किसी भी दोस्त को ना कोई तकलीफ नहीं होगी मुझे छूने से या मेरे साथ खेलने से। मुझे छूने से या मेरे साथ खेलने से उन्हें चोट नहीं आ सकती जब तक वे खुद ना गिर जाए।
<laughs> करेक्ट करेक्ट।
लेकिन असंक्रामक रोगों के और क्या कारण हो सकते हैं?
मैदान पर खेलते समय चोट आने के अलावा और भी बहुत से कारण हैं असंक्रामक रोग होने के लिए। मैं तुम्हें कुछ कारण समझाता हूं। Now see, पहला है पोषण तत्व या भोजन विषयक। जब हमें एक या एक से ज्यादा जीवन सत्व, मिनरल, एमिनो एसिड्स इत्यादि आवश्यक मात्रा में भोजन में नहीं मिलते हैं, खास करके हमारी वृद्धि और शारीरिक विकास की प्राथमिक अवस्था में, तब हमें ये रोग होते हैं। उदाहरण के तौर पर स्कर्वी रोग जीवन सत्व सी की कमी के कारण होता है और मसूड़ों से खून बहना, घाव का ठीक से ना भरना, हड्डियों में दर्द, सूजन आदि इसके लक्षण हैं। दूसरा उदाहरण है खून में आयन की कमी, जिससे लो हीमोग्लोबिन और एनीमिया होता है। आयोडीन की कमी के कारण गॉइटर होता है। दूसरा प्रकार है ऊतकों और अवयवों की कमजोरी अधपतन, यानी कुछ रोग वृद्धों में पाए जाते हैं क्योंकि शारीरिक ऊतक और अवयवों का जरण होता है और वो ठीक से क्रिया नहीं कर सकते हैं। अर्थराइटिस, जोड़ों में दर्द, हाइपरटेंशन, उच्च रक्तदाब, ऑस्टियोपोरोसिस, हड्डियां कमजोर होना, मोतीबिंदु, किडनी के रोग आदि अधपतनीय रोगों के उदाहरण हैं।
तीसरा है दुर्घटना और घाव। कुछ रोग भौतिक एजेंट के कारण होते हैं, जिनका सामना दुर्घटना से होता है। ऊष्मा, दाब, ठंड, तापमान, ध्वनि, घर्षण, विकिरण, जलन, फ्रैक्चर, फ्रॉस्ट बाइट्स, स्प्रेन्स इत्यादि इसके उदाहरण हैं। इसी प्रकार से रासायनिक कारक भी रोग उत्पन्न कर सकते हैं। विषैली वायु, धुआँ, धूल के कण, हानिकारक रसायन, जड़ धातु आदि रोगों के लिए कारण बन जाते हैं, जिन्हें पॉइजनिंग कहा जाता है। चौथा है एलर्जीज। किसी चीज से अतिसंवेदनशील होने वाले व्यक्ति को ये रोग होते हैं। हे फीवर, अस्थमा ऐसे रोगों से कुछ लोग पीड़ित होते हैं। जब वो पोलन ग्रेन, धूल, धुआँ या प्राणियों के बाल अथवा फर के कणों के प्रति अति संवेदनशील होते हैं। और पांचवा है कैंसर्स। कर्करोग अनियंत्रित पेशी विभाजन के कारण ऊति या अवयवों के अनियंत्रित विकास के कारण होता है। कर्करोग के लिए बहुत सारे घटक कारण बन जाते हैं। तो रिया, असंक्रामक रोगों के कारण क्या तुम्हारे समझ में आ गए हैं?
मुझे बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया है। धन्यवाद डॉक्टर।
तो क्या तुम मेरे एक प्रश्न का उत्तर दे पाओगी?
हाँ, मैं कोशिश करूँगी।
ओके, ग्रेट। तो क्या तुम मुझे संक्रामक और असंक्रामक रोगों में क्या अंतर है ये समझा सकती हो?
मुझे लगता है कि मैं संक्रामक और असंक्रामक रोगों का अंतर ना संक्षिप्त में स्पष्ट कर पाऊँगी। संक्रामक रोग ये संक्रामक एजेंट पैथोस के कारण होते हैं और असंक्रामक रोग पैथोजेंस को छोड़कर कई अन्य कारणों से होते हैं। संक्रामक रोग प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष संपर्क के कारण रोगी व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में स्थानांतरित हो सकते हैं और या फिर दूषित हवा, पानी, अन्न, मिट्टी आदि वस्तुओं से होते हैं। वहीं दूसरी ओर संक्रामक रोग संक्रमित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में स्थानांतरित नहीं हो पाते, किसी भी माध्यम से नहीं। इन्हें संपर्कशील रोग भी कहा जाता है।
ओके।
ये बीमारियाँ दवाइयों के कारण ठीक की जा सकती हैं, जैसे एंटीबायोटिक दवाइयाँ जो पैथोजेंस को मारती हैं। इन रोगों को दूर करने के लिए एंटीबायोटिक्स के अलावा जो दवाइयाँ होती हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है। लसीकरण से इन रोगों का प्रतिबंध किया जा सकता है। लसीकरण से इन रोगों का प्रतिबंध नहीं किया जा सकता।
हम्म।
इन रोगों का प्रसार दूषित हवा, पानी, मिट्टी, अन्न इन चीज़ों से होता है। इसीलिए स्वच्छता रखने पर हम इन पर नियंत्रण कर सकते हैं। लेकिन असंक्रामक रोगों का प्रसार बहुत क्लिष्ट कारणों के कारण होता है, जैसे उम्र, अन्न का दर्जा, वातावरण, जीवन शैली और तनाव।
इसीलिए बहुकारकीय नियंत्रण उपाय आवश्यक हैं।
वाह, बहुत ही अच्छा रिया। मैंने जो कुछ भी तुम्हें बताया है वो तुम्हारी समझ में आ गया है। तुम्हारे जैसे होशियार पेशेंट पर मुझे गर्व है।
धन्यवाद डॉक्टर। मुझे बहुत अच्छा लगा जिस तरीके से आपने मुझे सब बातें समझाई। अब मुझे पूरा यकीन है कि अगर मेरे दोस्तों ने मुझसे कुछ पूछा तो मैं उन्हें ज़रूर जवाब दे पाऊँगी। धन्यवाद।
दैट्स वेरी गुड और ये मेरा सौभाग्य है। अलविदा और शुभ दिन। और हाँ, तुम्हारा हमेशा स्वागत है। मेरा मतलब है कि व्यक्तिगत स्वास्थ्य और रोगों के बारे में कोई भी आशंका हो तो मुझसे आकर मिल सकती हो। ओके? और तुम्हारे हाथ का ख्याल रखना, ठीक है? Okay, बाय।
बाय।